नमस्ते, मैं हूं आपकी Pharmacist Ashwini और आज हम बात करेंगे bisoprolol के बारे में। Bisoprolol का उपयोग high blood pressure का इलाज करने के लिए अकेले या फिर अन्य कोई दवा दवाई के कॉम्बिनेशन में किया जाता है। Bisoprolol beta blocker नामक दवाओं के एक वर्ग से है। ये blood vessels को आराम देकर और blood pressure को कम करने और सुधारने के लिए हृदय गति को धीमा करके काम करता है। High blood pressure एक सामान्य स्थिति है, जब इलाज नहीं किया जाता है तो यह मस्तिष्क, हृदय, blood vessels, kidney और शरीर के अन्य भागों को नुकसान पहुंचा सकता है। इन अंगों को नुकसान से हृदय रोग, दिल का दौरा, heart failure, stroke, kidney failure, दृष्टि की हानि और अन्य समस्याएं हो सकती है। दवा लेने के अलावा जीवन शैली में बदलाव करने से भी आपके रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद मिलेगी। इन परिवर्तनों के साथ कम फैट और कम नमक का खा, आहार खाना, स्वस्थ वजन बनाए रखना, अधिकांश दिनों में कम से कम 30 मिनट तक व्यायाम करना, धूम्रपान न करना और शराब का सेवन कम मात्रा में करना शामिल है। Bisoprolol मुंह से लेने वाली गोली के रूप में आता है। इसे सामान्यतः दिन में एक बार लिया जाता है। Bisoprolol लेना याद रखने में मदद करने के लिए इसे दिन में लगभग एक ही समय पर ले। Bisoprolol को बिल्कुल निर्देशित रूप में ही ले। इसे अधिक या फिर कम ना ले या इसे अपने doctor द्वारा निर्धारित से अधिक बार ना ले। आपके doctor शायद आपको bisoprolol की कम डोज पर शुरू करेंगे और धीरे धीरे आपकी डोज बढ़ाएंगे। Bisoprolol high blood pressure को नियंत्रित करता है, लेकिन इसे ठीक नहीं करता है। आपको bisoprolol का पूरा लाभ महसूस करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं। भले ही आप ठीक महसूस करें, bisoprolol लेना जारी रखें। अपने doctor से बात किए बिना bisoprolol लेना बंद ना करें। Bisoprolol को अचानक बंद करने से एंजाइना यानी कि सीने में दर्द, दिल का दौरा या फिर अनियमित दिल की धड़कन हो सकती है। दिल की विफलता का इलाज करने के लिए कभी-कभी bisoprolol का भी उपयोग किया जाता है। Bisoprolol लेने से पहले अपने doctor या फार्मासिस्ट को बताएं कि क्या आपको bisoprolol या फिर किसी भी अन्य दवा या फिर bisoprolol tablet के किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है। इनमें से किसी का भी उल्लेख करना सुनिश्चित करें। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर जैसे कि डिल्टियाजेम, वेरापामिल, क्लोनिडीन, अनियमित धड़कन के लिए अनियमित दिल की धड़कन के लिए दवाई जैसे कि डिसोपाइरामाइड और अन्य beta blockers, रेजरपिन और रिफाम्पिन, इनमें से अगर आप कोई भी दवाई ले रहे हैं तो इसका उल्लेख आप ज़रूर अपने doctor और फार्मासिस्ट को करें। अपने doctor को बताएं कि क्या आपको अस्थमा या फिर फेफड़ों की अन्य बीमारियां हुई है या फिर नहीं, धीमी हृदय गति, दिल की धड़कन रुकना, हृदय, लीवर या फिर किडनी की बीमारी, डायबिटीज़, गंभीर एलर्जी या फिर हाइपो हाइपरथायरॉयडिज्म है। अपने doctor को बताएं कि अगर आप अपने doctor को बताएं अगर आप गर्भवती है, गर्भवती होने की योजना बना रही है या फिर आप स्तनपान करा रही है। आपको पता होना चाहिए कि bisoprolol आपको मदहोश कर सकता है। जब जब तक आप ये नहीं जानते कि ये दवा आपको आ, आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक कार न चलाए, न कोई मशीनरी चलाए। याद रखें कि अल्कोहल इस दवा के कारण होने वाली उनिंदापन को बढ़ा सकता है। अत्यधिक थकान, उल्टी, डायरिया, मांसपेशियों में दर्द, बहती नाक, सांसों की कमी, हाथ, पैरों, टखनों या फिर निचले पैरों में सूजन, असामान्य वज़न बढ़ना और बेहोशी, ये bisoprolol के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं। तो ये हो गई जानकारी bisoprolol के बारे में। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और मेरे चैनल Pharmacist Ashwini को ज़रूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। बेल आइकन दबाने से जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूंगी इसका आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take very good care of yourself.